असलाम अलेकूम फ्रेंज आज हम अपने मस आफिस पार्ट वन स्टैट करेंगे और हमने इसमें आफिस टेबन बटन जो है वह यूज किया था यह चार-पांच आफ्शन और बहुत इंट्रोडेक्शन दिया हुआ था लास्ट लेक्चर में अभी जो है हम प्रक्टिकल प्रेंट्ट वह रहुआ है तो प्रेंट में तीन आफिशन आते हैं नंबर वां प्रेंट गव्क देंट था प्रेंट 15 ब्र बहुत ही इंपार्ट टेंट जी इन जब आपक में सब्जेक पर्टते थे में टिंटर में तो टीचर स्में बताता था एंबी एंड वरी एंबी तो यह जो आप्शन प्रेंट का दिया हुआ है यह वरी एंबी आप्शन है अगर आप दूसरे कोई भूल सकते हो अगर आप्शन भूल गए तो कोई मसला नहीं काम चला जाएगा मगर यह सटैंग है जो आफीस में वरी इंपोर्टन्ट होती है और कितनी लोगों को यह नहीं पता होता है centrum में हमें बससी बताया जाता है के प्रेंट होगा और आज हम इसको डीपली पढ़ेंगे तो first of all हम इस पर क्लिक किया first option पर ये एक menu हमारे सामने आ चुका है तो starting करते हैं यहां से यह क्या है यहां से हम printer select करते हैं अगर आपके पास कोई printer है तो आप select करेंगे ठीक है अगर प्रोपर्टी है अगर आप select नहीं किया है तो कैसे करेंगे यहां से जो है उसमें अंदर option है ठीक है default यह हमारा default में होता है ठीक है उसके बाद होता है letter ज्यादा तर जो है अगर हम setting करते हैं तो हमारे दोस्त जो होते हैं यह हम आगे जाकर पढ़ेंगे page layout लिए हमारी यहां पर option है size का यहां से select कर देते हैं उसके बाद print out दे देते हैं मगर वह setting out हो जाती है तो असल में दो चीजों से setting होती है paper कि जब आप print out करते हैं एक यहां से और दूसरा यहां से करते हैं ठीक है तो दोनों equal होनी चाहिए अगर यहां पर letter page है और a4 वहां पर तो आपक चाहल लगना है ठीक है तो यह सारे pages हैं जो हम आगे जाकर पढ़ेंगे इसमें क्या difference है सब आपको पता चल जाएगा ठीक है और उसके इलावा यह जब हम इसको click करेंगे तो यह option आ जाता है convert first page and other page ठीक है जब यह आप print out करेंगे जो आपको print निकालना होता है उसे साफसे हम practically भी आगे जाके हम करेंगे तो आपको बिल्कुल deeply समझ में आज जाएगा ठीक है तो हम अभी सरसरे से जो है ना पढ़ रहे हैं ताकि आपको समझ में आए और एक दिन में जिना होके उप पर merge करते हैं आगे जाकर इसको तुबारा से open करेंगे क्योंकि यह सारी चीजें important है और इसमें जो है अभी तक आगे जाकर आप पढ़ेंगे वह भी आ जाता है ठीक है तो अभी जो है यहां से आप कोई भी printer है black and white है तो black and white में select करेंगे अगर रंगीन है तो रंगीन करें तो अब हम आप जो है ना यहां option होता है control panel open करेंगे तो वहां पर आपको मिलेगा option ठीक है और यहां पर यह देखेंगा यह सारी चीजें add करने के लिए होता है तो यहां से आप printer को add कर सकते हो तो अब हमें जो भी printer है यहां से लेकर सकते हैं इस पर हमने क्लिक किया और यह आ गया default हमारा यही printer है और कोई हमारे पास printer अविलेबल नहीं है अगर आपके पास अविलेबल होगा तो आप यहां से जाकर और भी रख सकते हैं ठीक है हम इसको minimize करते हैं और फिर यहां से जो भी जो भी वहां पर होंगे वह सारे आपके यहां पर शोग करेंगे इस लिस्त में और अभी जो है अगर आप print देते हो अभी आइधिंग आपके 5 यह 6 pages हैं और सारे आप print निकालना चाहते हो तो आप all कर देंगे जितने भी pages होंगे automatically print हो जाएंगे current page का क्या मतलब होता है अगर 20-30 page है और हमारा cursor उसी page पे है और हम Ctrl-P कर देते हैं और current पे आजाते हैं पर जिस page पे आपका cursor होगा blank कर आओगा अगर दसमें पे होगा तो दसवाई print निकलेगा अगर बीसमें पे होगा तो बीसवाई नि पेज करता हूँ तो मेरा जो है बीसवाई पेज ही अगर होगा तो बीसमें पे आजाएगा और उसके बाद होता है pages अगर हमें जो है कोई 20-page room में से 20-page में से हमें कोई limited जो है चाहिए for example 19 नंबर चाहिए या कुछ और चाहिए तो आप यहां से select कर सकते हैं अगर मुझे एक चाहिए उसके बाद कामा की निशानी वज़ दो चाहिए या उसके बाद मुझे पांच चाहिए या नो चाहिए जो भी आपको चाहिए page number वह पुट करकर और ok करेंगे तो यह print हो जाएगा ठीक है friends यह सारी तो common बातें हो गई अब एक ही set के आपके दो copy चाहिए तो आ क्या है मैं आपको बताता हूं very well और क्योंकि और ordinary odd और even or odd आपने पढ़ी होगी यह सारा सिस्टम यहां पर है collection का जब आप copies लिखेंगे उस वाइज आपके जो इना होती चाहिए ठीक है और उसके अलावा यह क्या है what is a print of documents यह जो है अगर है यहां पर हम options होते हैं फूट इसमें जो है हम कोई भी documents होते हैं तो अगर documents है तो documents पर आजाएंगे अगर footnote हमें print करना है तो footnote हम आगे हम पढ़ेंगे यह सारे options हैं तो इसमें ज्यादा तर हम काम होता है वह documents पर ही होता है तो हम इसको यहीं पर ही select करेंगे ठीक है उसके बाद है all pages even or odd जो है जो है जि इसमें किते हैं तो यह सेम सिस्टम होता है अगर आपको वहीं चाहिए अगर यारा है तो यारा है आएंगे यानि एक आएगा तीन आएगा साथ आएगा अगर odd होगा तो two eight six eight ten यह सारे pages होंगे यह आप अपनी हिसाब से print out कर सकते हैं ठीक है और उसके अलावा per page यह क्या ह per page यह है कि अगर आप एक ही पेपर पर कितने पेपर आने चाहिए जैसे अगर आप एक स्लाइट से यह ज्यादा तर हम यूज करते हैं कि एक शीट पर दो स्लाइट आजा है तब हमें यह बड़ा important काम है यूज करना पड़ता है और बड़ा काम आता है ठीक है और उसके बा और अब जब आप select करेंगे तो आप उसके बाद okay करके और print out करेंगे तो वह print होगा ठीक है यह यहां तक आ गया और अब हम इसको बंद करतेते हैं second option है quick print quick print करेंगे तो कोई भी option नहीं आएगा direct बस print में चला जाएगा और यह मेरा PCA भी connected नहीं है वाना यह print में चला गया ठीक है तो अब इसको हम cancel कर देते हैं क्यूंकि printer connected नहीं है ठीक है इसका मतलब यह direct कोई option नहीं दिखाएगा वा जैसे होगा print कर देगा अब है और इसमें कोई खास बात नहीं है आज का यह options हमने पढ़ लिया और इंशाल्ला हम जो है दूसरे steps में यह सारी चीज़ें पढ़ेंगे और सारे इसको cover करेंगे so friend must be giving a suggestion and have a nice day see you soon bye bye and must be subscribe me my videos